महाशवरात्री पर धर्म की नगरी काशी में रविवार को आस्था का सैलाब उमड पड़ा कड़ी सुरक्षा ववस्था की बीच लाखो श्रधालू श्रीकाशी विश्वनात मंदर के महादेव मंदर के दर्शन करने पहुंच रही है पूरीकाशी हर हर महादेव के जैगोश से गुंजयमान है श्रधालू गंगस्तान के बाद विश्व प्रसिद श्रीकाशी विश्वनात मंदर समेत तमाम शिवालों में हर हर महादेव के जैकारे की बीच बाबा भोले की पूझा आरचना कर रहे है मंगला आर्ती के बाद बाबा विश्वनात के पट आम श्रधालों के लिए खोल दिये गए है सुबह से ही दर्शन के लिए श्रधालों की लाइन लगी हुई है महाश्यवरात्री पर विश्वनात मंदर के पट 24 घंटे खुले रहेंगे गंगास्नान के बाद श्रीकाश्यव विश्वनात मंदर में पूजर अर्चना के लिए अतिहासिक दश्वाश मेद घाट और असी घाट समेट कई गंगा घाटों पतड़के चार बजे से भी श्रधालों के आनिक का सिल्सला शुरू हो गया था और इस खबर पर देख जानकारी के लिए में साथ फोन लाइन पर जोच गया वारांट सी से हमारे समधाता दुर्गेश दुर्गेश वारांट सी में महाशिवरात्री को लेकर कैसा महल देखा जा रहा है जी बताना चाहूंगा कि आज कासी में बाबा विशुना महाशिवरात्री जो मनाई जाती इस परवती रूप में मनाई जाती दूसरी बास में आज कासी में पूरी कासी सीव में हो गए क्योंकि कासी में भगवान करकर में विदा इजमान होते हैं भगवान सीव आइसे में बाती है तो सुबा मंगला आर्थी के बाद से ही सरदालू के लेग पड़ खोल दिया गया और करीब 4-5 लाद सरदालू आये पर बाबा विश्वनात दर्सन भी किये हैं और भी अनुमान लगाया जारा है कि जब से बाबा विश्वनात को रिडर बनाया तर दर्सन कि यहां पर और भी संक्या बढ़ गई है क्योंकि दूर दर्णा से पहलेत वाते थे लेकिन अब कोरीडोर बनने की वज़े से और दिश्वत दालू है आ रहा है बाबा विश्वनात के च्यार गेख है च्यारों गेख खोल दिये गए है जो गंगा घास का वहां पर जा रहा जो यहां पे पूरी कासी मैदागरिन आ है वहां पे पूरी लाइन लंदी लगी हुना अब बताना चाहूंगा कि आज कासी है तो कासी में भगवाँ दी बढार निकला है गोजे से बढ़ास निकलाए गिसमिए आपका बहुत बहुत पहुत प्यास ऐसे में तमाम पेश्व आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी साजा करने के लिए